हेलो, जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का Satya Excellent यूट्यूब चैनल पे। आज है एक नवंबर 2021 और आज की डेट में ITI first year वालों का जो एग्ज़ाम हुआ है उसमें जो भी क्वेश्चन पूछे गए थे इलेक्ट्रीशियन थ्योरी का फर्स्ट ईयर का, मैं सभी क्वेश्चनों को यहाँ पर बताने वाला हूँ। जो आईटीआई के छात्रों को याद था उन्होंने बताया, मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से पूरी जानकारी देने वाला हूँ कि कौन-कौन से क्वेश्चन पूछे गए थे। तो जितने भी छात्र आज की डेट में गए थे एग्जाम देने, सभी लोग यहाँ पर अपना क्वेश्चन मिला लीजिएगा। और बहुत सारे छात्र ऐसे होंगे जिनका ये क्वेश्चन नहीं होगा तो वो लोग कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो चलिए क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन पूछा गया था कि सिस्टम अर्थिंग कहाँ किया जाता है, जनरेटिंग स्टेशन में या विद्युत लेपन स्थापना में या छोटी औद्योगिक स्थापना में या घरेलू वायरिंग स्थापना में। तो साथियों यहाँ पर सही हो जाता है option number A correct answer. जिन छात्रों ने जनरेटिंग स्टेशन मारा होगा उनका करेक्ट आंसर हो जाता है ए ऑप्शन। सभी लोग ध्यान दीजिएगा। अगले क्वेश्चन की ओर आते हैं, क्वेश्चन नंबर दो पे, जिसमें क्वेश्चन नंबर दो में पूछा गया था, थोड़ा सा लंबा क्वेश्चन है, मैं इसको यहाँ पर जूम कर देता हूँ। ये देखिए, इसमें पूछा गया था कि उपभोक्ता मुख्य बोर्ड से सेवा संयोजन आपूर्ति किस स्थान से जुड़ी होती है, आईसी कट आउट से या मुख्य स्विच से या ऊर्जा मापी से या वितरण बोर्ड से। तो साथियों यहाँ पर सही हो जाता है सी ऑप्शन, जिसको ऊर्जा मापी के नाम से जाना जाता है। ये थोड़ा सा लिखने में यहाँ पर थोड़ा सा गलती हो गया, लेकिन आप समझ लीजिएगा ऊर्जा मापी से आपका ये बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, option number C correct answer. आइए क्वेश्चन नंबर आते हैं तीन पे, जिसमें क्वेश्चन नंबर तीन में पूछा गया था कि उचित कार्य और बुनियादी सुरक्षा के लिए कौन सा कुचालक आवश्यक है, दोहरा कुचालक या कार्यात्मक कुचालक या प्रतिलिप प्रबलित कुचालक या पूरक कुचालक। तो साथियों यहाँ पर सही हो जाते हैं ऑप्शन नंबर बी कार्यात्मक कुचालक, जो कि ऑप्शन में आपको बी ऑप्शन देखने को मिलता है, बिल्कुल करेक्ट आंसर। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर चार पे, जिसमें क्वेश्चन नंबर चार में पूछा जा रहा है कि डाई स्टॉक सेट का क्या उपयोग है। साथियों डाई स्टॉक जो सेट होता है इसका जो उपयोग होता है कहाँ पर किया जाता है, जिसका उपयोग किया जाता है बेलनकार पाइप पर बाह्य जो थ्रेड होता है उसको काटने के लिए। और यहाँ पर आपको सी ऑप्शन बिल्कुल मिल रहा है, करेक्ट आंसर बिल्कुल मैच कर रहा है, तो हम सी ऑप्शन करेक्ट आंसर मारेंगे क्वेश्चन के अनुसार। आगे बढ़ते हैं हम क्वेश्चन नंबर पाँच पे, जिसमें क्वेश्चन नंबर पाँच में पूछा जा रहा है कि घरेलू तारों में लचीली तारों का क्या उद्देश्य है। घरेलू तारों में जो फ्लेक्सिबल तारें होती हैं, जो लचकदार तारें होती है, उसका क्या मतलब होता है। देखिए साथियों, इसका मतलब ये होता है कि जो ट्रांसपोर्टेबल उपकरण होता है, कनेक्शन होता है, वो हमेशा लचीला ही होता है। मान लीजिए आपका घर वा-, हाउस वायरिंग करना है तो उसमें क्या होगा, वो टेढ़े मेढ़े ही जाएगा, वो आपका एक जो एच टी लाइन होता है उस तरफ तो वो जाएगा नहीं, तो वो आपका फ्लेक्सिबल होता है, लचकदार होता ही है। तो ये आपका सही हो जाता है ऑप्शन नंबर डी, बिल्कुल करेक्ट आंसर मिला लीजिएगा। अगले क्वेश्चन की ओर आते हैं, क्वेश्चन नंबर छः पे, जिसमें क्वेश्चन नंबर छः में पूछा जा रहा है कि चार कुचालित चालकों के समूह का क्या नाम है। चार कुचालित यदि समूह है, मतलब कि एक कलेक्शन है, झुंड है, तो उसको आप क्या बोलेंगे? जिसको बोला जाता है दोस्तों क्वाइड। क्या बोला जाता है? क्वाइड बोला जाता है, जो कि ऑप्शन में आपको सी ऑप्शन देखने को मिलता है, बिल्कुल करेक्ट आंसर। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सात पे, जिसमें क्वेश्चन नंबर सात में पूछा जा रहा है कि बैटरी में वोल्टेज की चार्जिंग स्थिति की जांच करने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? वोल्टमीटर का या मल्टीमीटर का या हाइड्रोमीटर का या उच्च दर निरावेशन से टेस्टर का। तो साथियों यहाँ पर सही हो जाता है option number D, high rate discharge tester का इसमें उपयोग किया जाता है। तो क्वेश्चन के अनुसार यहाँ पर आपको option number D correct answer देखने को मिलता है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर आठ पे, जिसमें क्वेश्चन नंबर आठ पे यहाँ पर पूछा गया है कि सीसा अम्ल सेल की आवेशन की रासायनिक क्रिया के दौरान धनात्मक प्लेट पर क्या आएगा? स्पंज लेड आएगा, लेड पेरोक्साइड आएगा या लेड सल्फेट आएगा या लेड सल्फेट प्लस जल आएगा। तो साथियों यहाँ पर सही हो जाता है ऑप्शन नंबर बी, जो कि लेड पेरोक्साइड आएगा। तो हम बी ऑप्शन क्वेश्चन के अनुसार करेक्ट आंसर मारेंगे, सभी लोग ध्यान दीजिएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नौ पे, जिसमें यहाँ पर क्वेश्चन नंबर नौ में पूछा जा रहा है कि डिजिटल घड़ियों में सामान्यतः कौन सा सेल प्रयोग होता है। जो डिजिटल घड़ियाँ होती है उसमें जो सेल का प्रयोग किया जाता है वो सेल का क्या नाम है। तो देखिए इसमें जो डिजिटल घड़ियाँ आ रही है उसमें जो सेल का प्रयोग किया जा रहा है वो मर्क्यूरी होता है, एक पारा होता है, जो कि ऑप्शन में आपको सी ऑप्शन देखने को मिलता है। बिल्कुल करेक्ट आंसर रट लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर दस पे, जिसमें यहाँ पर पूछा जा रहा है कि क्वेश्चन नंबर दस में कि 200 केवीए से अधिक रेटिंग के लिए किस ट्रांसफार्मर का प्रयोग किया जाता है। यदि 200 केवीए से अधिक की रेटिंग है तो उसके लिए हम किस ट्रांसफार्मर का प्रयोग करेंगे। तो साथ ही इसके लिए हम करेंगे पावर ट्रांसफार्मर का, ठीक है, पावर ट्रांसफार्मर का इस प्रयोग करते हैं यदि 200 केवीए से ऊपर की बात करें तो। तो ये आपका सही हो जाता है ऑप्शन नंबर सी, बिल्कुल करेक्ट आंसर रट लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह पे, जिसमें यहाँ पर पूछा जा रहा है कि ट्रांसफार्मर की रेटिंग आ, कितने व्यक्त की जाती है, मतलब किसमें व्यक्त की जाती है। तो देखिए जो आपका ट्रांसफार्मर होता है और जो एक आपका होता है अल्टरनेटर, तो ट्रांसफार्मर और जो अल्टरनेटर होता है दोनों की जो रेटिंग की जाती है साथियों केवीए में ही की जाती है। किसमें? केवीए में ही की जाती है, दोनों को ध्यान रखिएगा। तो ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट आंसर हो जाता है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर बारह पे, जिसमें यहाँ पर क्वेश्चन नंबर बारह में पूछा जा रहा है कि step up down step down transformer में किस कनेक्शन का प्रयोग होता है। जो स्टेप अप डाउन ट्रांसफार्मर होता है साथियों, इसमें जिस कनेक्शन का प्रयोग किया जाता है उसका क्या नाम है, इसमें पूछा गया है। तो इसमें पूछा जाता है तो ये आपका सही हो जाता है डेल्टा स्टार कनेक्शन का प्रयोग होता है किसमें, स्टेप डाउन में, नोट कर लीजिएगा। तो सी ऑप्शन क्वेश्चन के अनुसार करेक्ट आंसर हो जाता है। अगले क्वेश्चन की ओर आते हैं, क्वेश्चन नंबर तेरह पे, जिसमें यहाँ पर पूछा जा रहा है कि कम कैपेसिटी के ट्रांसफार्मरों में किस कनेक्शन का प्रयोग होता है, स्टार का या डेल्टा का या स्टार इंटर स्टार का या डेल्टा स्टार का। तो साथ ही यहाँ पर सही हो जाता है C option star inter star का। तो ऑप्शन नंबर सी आपको करेक्ट आंसर देखने को मिल जाता है, बिल्कुल करेक्ट आंसर। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह पे, जिसमें यहाँ पर पूछा जा रहा है कि सेल टाइप ट्रांसफार्मर में कितने चुंबकीय मार्ग होते हैं, एक, दो, तीन या चार। तो साथियों इसमें जो मार्ग होते हैं तीन मार्ग होते हैं सेल टाइप ट्रांसफार्मर में, जो कि चुंबकीय मार्ग होते हैं। तो ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट आंसर हो जाता है क्वेश्चन के अनुसार। क्वेश्चन नंबर आते हैं पंद्रह पे, जिसमें यहाँ पर पूछा जा रहा है कि जिस वाइंडिंग से सप्लाई ली जाती है उसे क्या कहा जाता है। देखिए मान लीजिए आपका ये एक ट्रांसफार्मर है, ठीक है। अब ये एक आपका होता है, इसमें ट्रांसफार्मर में एक आपका हो जाता है प्राइमरी वाइंडिंग और एक आपका हो जाता है क्या, सेकेंडरी वाइंडिंग। तो जिससे देखिए जिससे हम सप्लाई लेते हैं, ध्यान से सुनिएगा क्वेश्चन को, जिससे हम सप्लाई लेते हैं उसको हम क्या बोलते हैं, सेकेंडरी बोलते हैं, और जिससे ट्रांसफार्मर सप्लाई लेता है उसको हम प्राइमरी बोलते हैं। तो ये इसका अंतर होता है, समझ लीजिएगा। तो ये आपका सही हो जाता है क्वेश्चन के अनुसार ऑप्शन नंबर सी कि जिस वाइंडिंग से सप्लाई ली जाती है उसे क्या कहते हैं, तो इसे हम बोलते हैं सेकेंडरी वाइंडिंग, और जिस वाइंडिंग से जो ये ट्रांसफार्मर सप्लाई लेता है उसको हम बोलते हैं प्राइमरी वाइंडिंग। नोट कर लीजिएगा। अगले क्वेश्चन की ओर आते हैं, क्वेश्चन नंबर सोलह पे, जिसमें यहाँ पर पूछा जा रहा है कि शुष्क हवा देने के लिए ट्रांसफार्मर में क्या लगाया जाता है। तो इसमें शुष्क हवा देने के लिए पूछ रहा है, तो शुष्क मतलब कि उसमें कोई भी नमी न हो, इसके लिए इसको शुष्क बोला जाता है। तो इसके लिए हम यहाँ पर करते हैं ब्रीदर का, किसका, ब्रीदर का उपयोग करते हैं, जो कि ऑप्शन में आपको ये देखने को मिलता है करेक्ट आंसर। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह पे, जिसमें यहाँ पर पूछा जा रहा है कि पोटेंशियल ट्रांसफार्मर का प्रयोग क्या माने के लिए किया जाता है, जिसका यहाँ पर सही हो जाता है सी ऑप्शन, अधिक वोल्टेज। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर अट्ठारह पे, जिसमें यहाँ पर पूछा जा रहा है कि एसी और डीसी राशियों को मापने के लिए किस यंत्र का प्रयोग करते हैं, मूविंग कॉयल या अर्थ रेजिस्टेंस या डायनामो या मूविंग आयरन टाइप। तो साथियों यहाँ पर सही हो जाता है D option moving iron type का। डी ऑप्शन क्वेश्चन के अनुसार हमारा करेक्ट आंसर हो जाता है। क्वेश्चन नंबर आते हैं यहाँ पर उन्नीस पे, जिसमें यहाँ पर क्वेश्चन नंबर उन्नीस में यहाँ पर पूछा जा रहा है कि ध्यान से देखिएगा कि सेकेंडरी यंत्र कितने प्रकार के होते हैं। साथियों इनकी जो संख्या होती है कितनी होती है, तो इनकी संख्या साथियों होती है तीन, जो कि मैंने ऊपर आपको बता दिया है। तो यहाँ पर हम मारेंगे क्वेश्चन के अनुसार option number C correct answer, ये सेकेंडरी यंत्र है, ठीक है, ध्यान से इसको समझ लीजिएगा।
आगे बढ़ते क्वेश्चन नंबर 20 पे, जिसमें यहाँ पर पूछा जा रहा है कि इलेक्ट्रोस्टैटिक यंत्र का प्रयोग किस में किया जाता है, एमीटर में, वोल्ट मीटर में या फ्रीक्वेंसी मीटर में या वाट मीटर में। तो साथ ही इसका प्रयोग किया जाता है कहाँ पर, वोल्ट मीटर में, ध्यान रखिएगा। यदि आप आईटीआई के छात्र हैं और आपको जानकारी नहीं मिल पा रही है कि हमारी आईटीआई का एग्जाम कब होगा, आईटीआई की परीक्षा हमारी कब होने वाली है और आईटीआई का रिजल्ट हमारा कब आने वाला है, तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि आपको नीचे एक रेड कलर का बटन दिख रहा होगा सब्सक्राइब वाला, उसको दबाकर बगल में घंटी वाला आइकॉन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन पे क्लिक कर लीजिए। आपको जो भी आईटीआई से संबंधित सूचना चाहिए, कोई भी वैकेंसी आती है उसकी भी आपको जानकारी मिलती रहेगी, ताकि आप आईटीआई पास आउट हैं तो आपको कहीं भी यहाँ पर भटकने की जरूरत ना पड़े। आपको जो भी गवर्नमेंट जॉब आती है, अप्रेंटिसशिप की जो भी वैकेंसी आती है, उसकी जानकारी आपको समय समय पर मिलती रहे। तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।